हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का यूट्यूब चैनल Digital Tyari पर। आर एस अग्रवाल सॉल्व कर रहे थे, मेरा नाम है चेतन पारिक, आप जानते ही हो। बस यही करेंगे आर एस अग्रवाल की इंग्लिश वाली बुक। कौन सा चैप्टर करेंगे, तो चैप्टर हमारा चल रहा है ये वाला, कौन सा, problems on ages, part number 3 को हम शुरू करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। देखो बिल्कुल उसी जोश के साथ जैसे हमने पार्ट 2 को किया है, दो पार्ट अब तक कर लिए हमने, एक एक सवाल यहाँ पे किया है, तो अगर नहीं देखा है तो वो जरूर देखना, क्योंकि वहां से बेसिक जो है ना इस चैप्टर का वो आपका अच्छा हो जाएगा। अब शुरू करते हैं हम हमारे इस पार्ट को पहले सवाल के साथ। क्या है, ट्राई करेंगे पहले आप अपनी तरफ से, अब यहाँ पे मैच करवाएंगे अपने आंसर को और सॉल्यूशन को। ठीक है, क्या है यहाँ पे, तो सवाल हमें कह रहा है कि at present Suresh age is twice the age of his daughter. मतलब वर्तमान में सुरेश की आयु अपने डॉटर की आयु का डबल है, ट्वाइस है। ठीक है, आगे after 6 years from now, अब से 6 साल बाद, the ratio of the ages of Suresh and his daughter will be 23:13। मतलब अब से 6 साल बाद सुरेश और उसकी पुत्री की आयु का जो रेशियो है वो कितना रहेगा, तो 23:13 रहेगा। तो आपको फाइंड करना है what is the present age of Suresh, तो सुरेश की वर्तमान आयु कितनी है ये ज्ञात करना है। सवाल मैंने हिंदी में भी एक्सप्लेन कर दिया है, तो एक्सक्यूज नहीं रहना चाहिए अगर आप में से कोई हिंदी मीडियम से हो तो सवाल को ट्राई जरूर करना है। ठीक है, चाहे हिंदी चाहे इंग्लिश ट्राई जरूर करना है। अब यहाँ पे समझो, देखो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में सवाल है। सवाल हमें ये कह रहा है कि सुरेश और डॉटर, दो जनों की बातें हो रही है, सुरेश और डॉटर, और दो टाइम की बात हो रही है। एक तो बात हो रही है प्रेजेंट की और एक बात हो रही है आफ्टर 6 इयर्स की। 6 इयर्स आफ्टर, 6 इयर्स आफ्टर ये बात हो रही है, दो टाइम की बातें हो रही है। प्रेजेंट में क्या है, तो सुरेश जो है वो डबल है, यही है। प्रेजेंट में क्या है, सुरेश जो है ट्वाइस है डॉटर का। आगे 6 साल बाद क्या है, तो 6 साल बाद सुरेश और उसकी डॉटर का जो रेशियो है वो 23:13 है। कितना है, 23:13 है, यहाँ पे लिख लिया ये। तो बोला है कि प्रेजेंट एज कितनी है सुरेश की। वापिस से देखो यहाँ पे समझना, ये डिफरेंस कितना है, हमने क्या समझा था कि जो डिफरेंस है ना एज डिफरेंस, वो हमेशा सेम रहता है। यहाँ पे ये सुरेश और उसकी डॉटर का डिफरेंस 1 साल आ रहा है, यहाँ पे सुरेश और उसकी डॉटर का जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है, 10 साल आ रहा है, तो जो कि पॉसिबल नहीं है। एज का डिफरेंस दो व्यक्तियों में, दो आदमियों में हमेशा सेम रहता है, चाहे आप फ्यूचर में चले जाओ चाहे आप पास्ट में चले जाओ। आपसे छोटा भाई अगर आपसे 2 साल छोटा है तो वो आज से 10 साल बाद भी आपसे 2 साल छोटा रहेगा, आज से 10 साल पहले भी वो आपसे 2 साल छोटा ही था। इस चीज़ को आप मानते हो। तो बस यही चीज़ यहाँ पे करनी है। यहाँ पे ये बता रहा है डिफरेंस 1 है, यहाँ पे ये बता रहा है डिफरेंस 10 है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। डिफरेंस को हम क्या करेंगे, सेम बनाएंगे। तो 1 और 10 को सेम बनाने के लिए दोनों का एलसीएम कितना होता है, 10 होता है, तो दोनों को 10 बना लेते हैं। इस 1 को 10 बना लेते हैं, तो 1 को 10 बनाने के लिए मैंने क्या किया, 10 से गुणा किया, तो इसको कर लेंगे हम 10 से गुणा, तो ये कितना हो जाएगा, देखो 2 इंटू दस करेंगे तो 20।
और एक इंटू दस करेंगे तो कितना, दस। अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, ठीक है, ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, अब मेरे वो काम का है, ठीक है। हालांकि है तो ये भी दो अनुपात एक ही, बस रिप्रेजेंट करने का तरीका चेंज हो गया। अब यहाँ पे समझना कि ये दस है और ये तेरह है, कितना डिफरेंस आ रहा है, तीन साल का डिफरेंस आ रहा है, मतलब तीन यूनिट्स का डिफरेंस आ रहा है। भाई डॉटर की जो एज है ना वो वर्तमान में और छह साल बाद में कितना डिफरेंस आ रहा है, दस और तेरह के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, तीन यूनिट्स का आ रहा है। ये अनुपात के रूप में, रेशियो के रूप में डिफरेंस है, लेकिन एक्चुअल डिफरेंस कितना है प्रेजेंट और छह साल बाद में, तो ये डिफरेंस है छह साल। इसका मतलब तीन यूनिट की वैल्यू कितनी है, छह साल है। तो अगर तीन यूनिट की वैल्यू छह साल है, तीन यूनिट की वैल्यू अगर छह साल है तो फिर एक यूनिट की वैल्यू कितनी हुई, यहाँ से देखो दो साल हो गई, कितनी हो गई, दो साल हो गई। तो आपको पूछा है कि सुरेश की प्रेजेंट एज कितनी है, तो सुरेश की प्रेजेंट एज आपने कितना माना है शुरुआत में, देखो इस ट्वेंटी को माना है, किसको माना है, ट्वेंटी को माना है। भाई दो को गलती से मत मान लेना, अब ये मेरे कोई काम का नहीं है, अब नया रेशियो काम में आएगा वो वाला। तो ट्वेंटी को कर लो टू से मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा, ट्वेंटी इंटू टू करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी। तो फोर्टी ईयर्स ऑप्शन बी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ये है सुरेश की प्रेजेंट एज, ठीक है। बहुत ही सिंपल सवाल है, वैसे हम खूब सारे सवाल कर चुके हैं, चौदह नंबर वाला सवाल है और ऐसे खूब सारे सवाल आए हैं सेम टाइप। बढ़ते हैं देखो आगे, अगला सवाल क्या है। अगला सवाल है the difference between present ages of Arun and Deepak is fourteen years. मतलब वर्तमान में अरुण और दीपक की एज का जो डिफरेंस है वो कितना है, चौदह साल है, ठीक है। Seven years ago the ratio of their ages was five is to seven. सात साल पहले जो है उनकी एज का जो रेशियो है अनुपात वो कितना है, पांच अनुपात सात है। तो बोला है what is the age of Deepak, मतलब दीपक की प्रेजेंट एज कितनी है ये आपको फाइंड करना है। अब बहुत ही सिंपल सवाल है, अब ऐसे सवालों को आपको देखते ही सॉल्व करना है, मतलब देखते ही, ठीक है, बहुत ही कम टाइम यूज करना है। देखो क्या करना है, रेशियो कितना है, ये रेशियो, ये रेशियो है पांच अनुपात सात। कब का है ये रेशियो, सात साल पहले का है ये रेशियो, कोई बात नहीं सात साल पहले का है तो सात साल पहले की आयु निकाल देते हैं, फिर दोनों में प्लस सात प्लस सात कर देंगे तो प्रेजेंट एज आ जाएगी, ठीक है। तो सात साल पहले का रेशियो ये रहा। डिफरेंस कितना है, चौदह साल है, ये डिफरेंस बता रहा है सवाल प्रेजेंट का है। और तो भाई प्रेजेंट में अगर चौदह साल का डिफरेंस है तो सात साल पहले भी चौदह साल का डिफरेंस रहेगा, सात साल बाद में भी चौदह साल का डिफरेंस रहेगा। एज डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट रहता है, सही है। तो बस यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज करेंगे। पांच और दो, पांच और सात का डिफरेंस यहाँ पे यूं देखा जाए तो रेशियो के टर्म्स में दो आ रहा है, लेकिन एक्चुअल जो डिफरेंस है वो कितना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग फोर्टीन ईयर्स है। कितना है, फोर्टीन ईयर्स है। तो दो से चौदह कैसे आया, सात से गुणा करने पर आया। भाई टू फोर्टीन कैसे बना, सेवन से मल्टीप्लाई किया तभी तो बना। तो यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन आ गई। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू सेवन है तो फिर यहाँ से आप बता सकते हो मुझे कि इसकी वैल्यू कितनी होगी, सात यूनिट की फोर्टी नाइन हो जाएगी, सेवन इंटू सेवन फोर्टी नाइन। अगर यहाँ पे अनिल का पूछ लेता, अनिल कौन है, अरुण है ये, अरुण सॉरी, तो अगर अनु अरुण का पूछ लेता तो मैं इसको करता। फिलहाल आपको दीपक का पूछा है ना, तो दीपक तो ये है बाद वाला, यही है ना बाद वाला, देखो दीपक।
सही है। तो दीपक की एज हमने निकाल दी, कौन सी वाली, यह है एज कौन सी वाली, सात साल पहले वाली। क्यों है सात साल पहले वाली, क्योंकि ये जो रेशियो हमने यूज किया है ना वो सात साल पहले का है। डिफरेंस भले ही सेम रह सकता है लेकिन रेशियो चेंज होता है। तो रेशियो सात साल पहले के अकॉर्डिंग हमें ये निकाला है फोर्टी नाइन। तो प्रेजेंट एज कितनी होगी दीपक की, तो इसमें सात जोड़ लो, प्रेजेंट में आ जाएंगे, तो फोर्टी नाइन प्लस सेवन कितना हो गया, फिफ्टी सिक्स हो गया। तो फिफ्टी सिक्स ईयर्स जो है ना वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी दीपक की प्रेजेंट एज है छप्पन साल। आई बात समझ में? बढ़ते हैं देखो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्या है अगला सवाल। अगला सवाल आया है, ten years ago a man was seven times as old as his son. Man और उसके सन की बात हो रही है, पिता और उसके पुत्र की बात हो रही है, दस साल पहले की बात हो रही है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेन इयर्स अगो। कह रहा है कि जो आदमी है वो सेवन टाइम्स है अपने सन का, तो अगर सन एक है तो मैन कितना होगा, सेवन होगा, सेवन टाइम्स कर दिया। उसके बाद में आगे two years hence twice is twice his age will be equal to five times the age of his son. ये कह रहा है कि दो साल बाद, प्रेजेंट के बारे में इसने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, ठीक है ना, प्रेजेंट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, तो इस ब्लॉक को खाली छोड़ देंगे। हम चलेंगे सीधा टू ईयर हेंस पर। कहाँ चलेंगे, टू ईयर हेंस, यानी दो साल बाद में, प्रेजेंट से दो साल बाद में। सवाल कह रहा है कि प्रेजेंट से दो साल बाद में ट्वाइस हिज एज, किसकी एज, आदमी की, तो twice age of man is equal to five times the age of his son. तो इक्वल हो गए किसके, सन की एज के फाइव टाइम्स। यही तो कंडीशन दे रखी है, देखो ये जो थ्योरी दे रखी है मैंने उसको इक्वेशन के फॉर्म में लिख दिया, सही है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो मैन एज टू सन आपको कितना मिलेगा, पांच अनुपात दो मिल जाएगा। कितना मिल गया, पांच अनुपात दो, यानी दो साल बाद का ये जो रेशियो है वो कितना है, पांच है, और ये कितना है, दो है। तो बस वही सवाल है, थोड़ा सा अलग तरीके से इसको दे दिया, ये टू टाइम्स फाइव टाइम्स करके कंफ्यूज कर रहे हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। रेशियो निकाल लो सिंपल फॉर्मेट में, ये आ गया रेशियो। अब इसकी कोई जरूरत नहीं, इसको हटा देते हैं। क्या कह रहा है सवाल आगे, तो सवाल में आपको पूछा है what is the present age of son. तो सन की प्रेजेंट एज कितनी है, सन की प्रेजेंट एज कितनी है, देखो ये वाला, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। सॉल्व करते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट ये है कि एज डिफरेंस हमेशा सेम रहता है, एज डिफरेंस हमेशा सेम रहता है, बस ये यूज करेंगे। एज डिफरेंस देखो सात और एक का एज डिफरेंस कितना, छह, पांच और दो का एज डिफरेंस कितना, तीन, सही है। यहाँ पे ये कह रहा है छह है, यहाँ पे ये कह रहा है तीन, जो कि पॉसिबल नहीं है, दोनों को सेम बनाना पड़ेगा। तो इस तीन को छह बना सकता हूं मैं, आसान है हमारे लिए। भाई या तो आप इस छह को दो तीन बनाओ तो बट्टा दो करोगे, कैलकुलेशन पूरी खराब हो जाएगी, आंसर आ जाएगा, लेकिन कैलकुलेशन क्यों भारी करनी। तो क्या कर रहा हूं मैं, इस तीन को छह बना देता हूं। तो यहां से मैंने क्या कर दिया, देखो इंटू टू कर दिया। क्या कर दिया मैंने, इंटू टू कर दिया। अब इंटू टू कर दिया तो इस पूरे रेशियो को आपको इंटू टू करना पड़ेगा। ये बात समझ में, जब आप किसी रेशियो को छेड़ते हो तो पूरा रेशियो छेड़ना है।
तो पांच को जब आप दो से गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा, ये दस हो जाएगा। और इस दो को जब आप दो से गुणा करोगे तो ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है। आई बात समझ में? अब हम चलते हैं आगे, सन की बात करते हैं हम तो सीधा सन की बात करते हैं। सन को हमने दस साल पहले कितना माना है, दस साल पहले मैंने उसको एक यूनिट माना है, और दो साल बाद आपने सन को कितना माना है, तो चार यूनिट माना है। तो एक यूनिट में और चार यूनिट में डिफरेंस कितना आ रहा है, तीन यूनिट्स का डिफरेंस आ रहा है। कितना आ रहा है, तीन यूनिट्स का। ये तीन यूनिट्स का डिफरेंस जो है ना वो रेशियो का डिफरेंस है, लेकिन एक्चुअल डिफरेंस कितना है ये वाला, तो ये जो एक्चुअल टाइम गैप है इन दोनों में ये कितना है, तो दस साल पहले और दो साल बाद में दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, बारह साल का डिफरेंस होता है। इसका मतलब ये जो तीन यूनिट है वो किसके बराबर होगा, बारह के बराबर होगा। तीन से बारह कैसे आया, चार गुणा करने पर, इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, चार है। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, देखो चार है। आई बात समझ में? तो अगर एक यूनिट की वैल्यू चार है, इसका मतलब ये जो एक यूनिट है वो किसके बराबर होगा, चार के बराबर होगा। मतलब सन की एज हमने निकाल ली, कब निकाल ली, दस साल पहले वाली एज निकाल दी, कितनी है, चार साल है। तो दस साल पहले पुत्र की आयु कितनी है, चार साल है। तो अगर पुत्र की आयु दस साल पहले चार साल है तो फिर वर्तमान में कितना होगा पुत्र, तो चार के अंदर दस जोड़ लो, तो चार के अंदर दस जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। तो फोर्टीन ईयर्स क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। यानी सन की प्रेजेंट एज कितनी है, तो ये है हमारे फोर्टीन ईयर्स। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे, देखो हमारे अगले सवाल की और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो अगला सवाल है सेवनटीन नंबर, देखो क्या कह रहा है सवाल, the ages of Samina and Suhana are in the ratio seven is to three. मतलब समीना और सुहाना दो जने हैं, क्या है रेशियो, तो ये सेवन एज टू थ्री है, ठीक है। आगे after six years the ratio of their ages will be five is to three. ये तो प्रेजेंट का रेशियो है, ये तो जो रेशियो है वो कौन सा है, प्रेजेंट का है। छह साल बाद में, छह साल बाद में आफ्टर ये रेशियो कितना होगा, तो ये कह रहा है पांच अनुपात तीन हो जाएगा। यहाँ पे लिख देते हैं पांच अनुपात तीन। तो बोल रहा है what is the difference in their ages, तो उनकी आयु के मध्य डिफरेंस कितना है ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो कॉन्सेप्ट वो यूज करेंगे जो हमने सीखा है, एज डिफरेंस हमेशा इक्वल रहता है। तो सात और तीन का डिफरेंस कितना, चार, और पांच और तीन का डिफरेंस कितना, दो। क्या डिफरेंस कभी अलग अलग हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। दो बंदों की एज का डिफरेंस कभी भी अलग अलग हो ही नहीं सकता, चाहे आप बाद में जाओ चाहे आप पहले जाओ, कांस्टेंट रहता है ये जो डिफरेंस है। तो चार और दो को सेम बनाने के लिए मैं क्या कर देता हूँ, इसको चार बना देता हूँ। तो दो को चार बनाया मतलब डबल किया, तो इस पूरे रेशियो को डबल करना पड़ेगा। जब भी आप रेशियो को छेड़ते हो तो पूरा रेशियो छेड़ना है, ठीक है। तो पांच को दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये दस हो जाएगा, और तीन को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये छः हो जाएगा। तो ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, अब मैं उसको यूज करूँगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे प्रेजेंट की बात करें तो सुहाना तीन यूनिट की है और छह साल बाद की बात करें तो सुहाना छह यूनिट की है। डिफरेंस कितना आ रहा है रेशियो वाइज, तो ये डिफरेंस आ रहा है तीन यूनिट का। कितना आ रहा है, तीन यूनिट का डिफरेंस आ रहा है। ये तीन यूनिट का डिफरेंस आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये जो डिफरेंस है वो कितना है, छह साल का है। प्रेजेंट और छह साल बाद के बीच में डिफरेंस कितना होता है, एक्चुअल डिफरेंस कितना होता है, छह साल होता है। इसका मतलब कि ये जो तीन यूनिट है इसकी वैल्यू कितनी है, छह साल है। ये जो तीन यूनिट है ना इसकी वैल्यू कितनी है, छह साल है। तो अगर तीन यूनिट की वैल्यू छह साल है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, दो साल हो गई। तीन से छह कैसे आया, दो गुणा करने पर आया। तो सवाल में आपको जो पूछा है ना उसको डबल कर लो। सवाल में आपको पूछा है कि दोनों की एज का डिफरेंस कितना है, तो दोनों की एज के डिफरेंस को दो से गुणा कर लो। तो दोनों की एज का डिफरेंस कितना है, देखो चार है, चार को कर लो दो से गुणा तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो एट ईयर्स क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। आई बात समझ में? तो आई होप अच्छी तरीके से सारे सवाल आपको समझ में आ रहा है। देखो मैं बिना एक्स वाई माने ये सवाल करवा रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा और भी खूब सारे तरीके होते हैं, लेकिन फिर वो रटने वाला होता है। खूब टीचर्स आपको करा सकते हैं ये, लेकिन उसमें फिर वो रटाफिकेशन होता है, अलग अलग सवाल में अलग अलग ट्रिक है, ये आ गया तो इसको क्रॉस कर लो, रीजन क्या है उनके पीछे का, कोई रीजन नहीं है, रट लो बस। लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी रटाफिकेशन नहीं चल रहा है, एक ही कॉन्सेप्ट है, सारी चीजें लॉजिकल हम कर रहे हैं, बिल्कुल रटने की कुछ भी जरूरत नहीं है, ना कोई पर्टिकुलर फॉर्मूला याद करने की जरूरत है कि ये फॉर्मूला याद कर लो, ये सवाल आ जाए तो ये फॉर्मूला लगा दो, ऐसा कुछ नहीं करना है। जो कॉन्सेप्ट है हम उसी पे चल रहे हैं। देखो आई बात समझ में? और शॉर्ट मेथड भी है, इससे शॉर्ट आपको कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं देखो हमारे अगले सवाल की ओर। क्या है अगला सवाल, लॉजिकल मेथड से करना है, जो हमने यहाँ पे समझा उसी से सभी जना आप ट्राई करें, एक बार अपना आंसर निकालें, उसके बाद अब यहाँ पे समझें। देखो क्या करना है, तो सवाल पहले देख लेते हैं क्या कह रहा है, the ages of Sulekha and Arunima are in the ratio nine is to eight respectively. Sulekha और अरुणिमा की एज का जो रेशियो है वो नाइन एज टू एट है, ठीक है। ये प्रेजेंट की बात कर रहा है, ये प्रेजेंट की बात कर रहा है, ठीक है। After five years the ratio of their ages will be ten is to nine. पांच साल बाद उनकी आयु का जो रेशियो है वो कितना होगा, दस अनुपात नौ होगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं फाइव ईयर्स आफ्टर, बाद की बात कर रहा है, कितना है रेशियो, तो ये रेशियो है दस अनुपात नौ। देखो एक ही एक टाइप के सवाल आ रहे हैं सारे के सारे, तो जम के प्रैक्टिस हो जानी चाहिए। एक भी सवाल आपको स्किप नहीं करना कि ये तो यही टाइप का है, ये तो हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है। प्रैक्टिस करते रहो ताकि हैबिट बन जाएगी और टाइप याद होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, what is the difference in their ages. तो इनकी एज का डिफरेंस कितना है फाइंड करना है, बिल्कुल वही सवाल है। देखो तो एज डिफरेंस हमेशा सेम रखना है, पहली चीज तो ये एज डिफरेंस को सेम रखते हैं। देखो यहाँ पे देखो तो ये एक आ रहा है, यहाँ पे देखो तो ये एक ही आ रहा है, ऑलरेडी एज डिफरेंस पहले से ही सेम है, तो पहले से ही सेम है तो फिर छोड़ो इसको, कोई जरूरत नहीं है सेम करने की, सेम है ये तो इसको छोड़ो। आगे बढ़ते हैं।
आठ है अरुणिमा और नौ है अरुणिमा, कब? प्रेजेंट में और पांच साल बाद में। मतलब प्रेजेंट में आठ माना है तो पांच साल बाद अरुणिमा कितनी है? नौ है, नौ यूनिट्स है। डिफरेंस कितना? एक यूनिट का। कितना डिफरेंस है? एक यूनिट का। लेकिन एक्चुअल डिफरेंस कितना है? तो ये एक्चुअल डिफरेंस है पांच यूनिट्स का। कितना है ये एक्चुअल डिफरेंस? पांच यूनिट्स का। तो एक यूनिट की वैल्यू अगर पांच साल है, अगर एक यूनिट की वैल्यू पांच साल है तो आपको यही तो निकालना है, दोनों की एज डिफरेंस कितना है? एक यूनिट ही तो है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? पांच साल हो गई। तो हमारा आंसर क्या हो गया? Option B, five years. Clear है? आई होप आपने ये सवाल मेरे कराने से पहले ही कर लिया था, बहुत ही सिंपल सवाल है। बढ़ते हैं आगे हमारे अगले सवाल की ओर। देखो क्या है, तो ये सवाल हमें कह रहा है the ages of A and B are presently in the ratio five is to six respectively. मतलब ए और बी की वर्तमान में जो आयु है प्रेजेंट में, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया मैंने प्रेजेंट, कितना है ये रेशियो? तो ये है फाइव एज टू सिक्स। आगे six year hence this ratio will become six is to seven. छह साल बाद ये रेशियो कितना बन जाएगा? तो छह साल बाद ये रेशियो बन जाएगा छह अनुपात सात। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ six years after, six years after ये रेशियो कितना बन जाएगा? तो ये बन जाएगा छह अनुपात सात। तो आपको क्या पूछा है, what was B's age five years ago. तो पांच साल पहले बी की आयु कितनी थी, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो पहले तो प्रेजेंट निकाल लें, फिर हम पांच साल पहले की बात कर लेंगे। पहले तो हम बी की प्रेजेंट एज तो निकाल लें। तो देखो यहाँ पे फिर से कॉन्सेप्ट वही है, डिफरेंस कितना, एक का, डिफरेंस कितना, एक का, सही है, डिफरेंस एक का, डिफरेंस एक का, तो ऑलरेडी डिफरेंस सेम है, तो हमारा आधा काम तो हो गया, यहाँ पे आपको सेम करने की जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, बी की प्रेजेंट एज छह यूनिट है और छह साल बाद की एज सात यूनिट है, डिफरेंस कितना आ रहा है, एक यूनिट का आ रहा है। कितना आ रहा है, एक यूनिट। लेकिन एक्चुअल डिफरेंस कितना है, तो एक्चुअल डिफरेंस है छह साल का। देखो ये जो एक है ना, ये तो केवल रेशियो वाइज डिफरेंस है, एक्चुअल डिफरेंस कितना है, छह साल का। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, छह साल है। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू छह साल है तो सवाल में जो पूछा है ना उसको छह से गुणा कर लो। सवाल में मुझे बी की जरूरत है ना, तो बी की एज छह यूनिट है, इसको छह से गुणा कर लो, तो छह इंटू छह कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, छत्तीस। ये क्या है, तो ये है बी की प्रेजेंट एज। तो अगर बी की प्रेजेंट एज छत्तीस है तो पांच साल पहले बी की एज कितनी होगी, तो छत्तीस में से पांच घटा लो, कितना आएगा, इकतीस आएगा। यानी ऑप्शन सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आई बात समझ में? बढ़ते हैं आगे, देखो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हमारे अगले सवाल की ओर। ये आगे अगला सवाल देखो, ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। एक एक सवाल कर रहे हैं, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं किया है।
ठीक है, क्या कह रहा है ये सवाल हमें? तो सवाल कह रहा है कि the age of mother today is thrice that of her daughter. मतलब मदर की जो एज है वो डॉटर की एज का थ्राइस है। मतलब अगर डॉटर एक है तो मदर कितनी है? तीन है। कब ये कब की बात हो रही है? तो ये प्रेजेंट की बात हो रही है। ठीक है, ये यहाँ पे मैंने लिख दिया देखो प्रेजेंट। उसके बाद after twelve years the age of the mother will be twice that of her daughter. बारह साल बाद में मदर डॉटर का ट्वाइस होगी। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ट्वेल्व ईयर्स आफ्टर, अगर डॉटर एक है तो फिर ये जो मदर है वो कितनी होगी? दो होगी, ट्वाइस होगी। ठीक है, तो आपको पूछा है डॉटर की एज वर्तमान में कितनी है, टुडे वर्तमान में डॉटर की एज कितनी है, ये फाइंड करना है। कॉन्सेप्ट वो यूज करेंगे, एज डिफरेंस सेम, ये मैंने आपको शुरू में आते ही बताया और ये बीसवां सवाल है, एक भी कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं आया, देख लो आपके सामने सारे सवाल। क्या करना है, तो तीन और एक का डिफरेंस कितना, दो, दो और एक का डिफरेंस कितना, एक, सही है। डिफरेंस अलग अलग आ रहा है तो डिफरेंस को सेम बनाओ। एक को दो बनाना है, दो गुणा किया तो इस पूरे रेशियो को क्या करोगे, दो से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, दो इंटू दो चार और एक इंटू दो कितना, दो। ये नया रेशियो आ गया, इसकी मुझे अब कोई जरूरत नहीं है, रेशियो वही है, रिप्रेजेंट अलग तरीके से हो रहा है। ठीक है, अब समझना, डॉटर की जो प्रेजेंट एज है हमने एक यूनिट मानी है और बारह साल बाद में डॉटर की एज हमने कितनी मानी है, दो यूनिट मानी है। एक यूनिट और दो यूनिट के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, एक यूनिट का डिफरेंस आ रहा है। ये एक यूनिट का डिफरेंस तो रेशियो वाइज आ रहा है, एक्चुअल डिफरेंस कितना है, तो एक्चुअल डिफरेंस देखो प्रेजेंट और बारह साल के बीच में, बारह साल बाद के बीच में डिफरेंस कितना होता है, बारह साल का होता है। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, बारह साल है। कितनी है, बारह साल। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू बारह साल है, इसका मतलब आपको जो पूछा है ना सवाल में उसका आप कर लो बारह से गुणा। सवाल में आपको पूछा है डॉटर की प्रेजेंट एज, तो डॉटर की प्रेजेंट एज आपने किसको माना है, इस एक को माना है ना, तो इस एक को कर लो बारह से गुणा, वही बारह ही मिलेगा। आपको एक यूनिट की वैल्यू ही चाहिए थी, तो ऑप्शन ए क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है, बढ़ते हैं देखो आगे अगले सवाल की और क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल है the sum of the ages of a daughter and her mother is 56 year. मतलब डॉटर और मदर की एज का सम यानी योग कितना है, छप्पन साल है। ठीक है, आगे after four years the age of mother will be three times that of her daughter. तीन साल बाद में मदर डॉटर की तीन गुना होगी। तो तीन साल बाद का रेशियो ये दे रखा है हमें किसका, मदर और डॉटर का। ये जो रेशियो लिख रहा हूँ ना वो तीन साल बाद का लिख रहा हूँ। ठीक है, तो तीन साल बाद का रेशियो क्या है कि अगर डॉटर एक है तो मदर कितनी है, तीन है, थ्राइस है, ये क्या रहा है, थ्राइस है, थ्री टाइम्स है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको पूछा है कि प्रेजेंट एज ऑफ बोथ, मतलब वही दोनों की प्रेजेंट एज कितनी है आपको फाइंड करना है। तो क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो रेशियो है ना, ये रेशियो तो चार साल बाद का है, तो हमें अगर चार साल बाद का सम भी मिल जाए, दोनों की टोटल एज मिल जाए चार साल बाद, तो हम इस रेशियो की हेल्प से चार साल बाद की उनकी इंडिविजुअल Ages निकाल सकते हैं। तो प्रेजेंट एज का सम अगर 56 है तो इसके अंदर आप आठ जोड़ दो, क्योंकि चार साल इसके, चार साल इसके, कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, आठ ऐड हो जाएगा, कितना मिल गया, सिक्सटी फोर ईयर्स मिल गया। कितना मिल गया, सिक्सटी फोर ईयर्स। मतलब चार साल बाद में दोनों की एज का सम कितना होगा, योग कितना होगा, चौसठ साल होगा। रेशियो कितना है तो ये तीन अनुपात एक है, कुल मिलाकर ये कितना होता है, चार होता है, तीन और एक चार। चार यूनिट की वैल्यू एक्चुअल में सिक्सटी फोर के इक्वल है, तो चार से सिक्सटी फोर कैसे आया, सोलह गुणा करने पर आया। तो सवाल में जो पूछा है ना उसको एक बार सोलह से गुणा कर लो, तो दोनों की जरूरत है मुझे मुझे तो, तो दोनों को ही सोलह से गुणा कर देते हैं। सोलह इंटू तीन कितना, फोर्टी एट, और एक इंटू सोलह कितना, सोलह। तो ये आ गई मेरे पास एक्चुअल Ages. क्या आ गई एक्चुअल Ages, किस किस की, मदर की और डॉटर की, मदर की और डॉटर की, सही है। लेकिन ध्यान रखना है ये मदर की और डॉटर की जो एज आपने निकाली है ना वो चार साल बाद की एज है। तो प्रेजेंट Ages पूछिए आपको तो, तो प्रेजेंट एज करने के लिए चार चार साल दोनों में से कम कर लो, तो मदर की प्रेजेंट एज कितनी आएगी, फोर्टी फोर आएगी, और डॉटर की प्रेजेंट एज कितनी आएगी, ट्वेल्व आएगी। तो ट्वेल्व और फोर्टी फोर हमारा आंसर हो जाएगा। तो ट्वेल्व और फोर्टी फोर यानी ऑप्शन बी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आई बात समझ में? तो ये है हमारे सारे के सारे सवाल, हमने इक्कीस सवाल तक कर लिए हैं। अब इसके आगे के जो सवाल है वो हम करेंगे अपकमिंग पार्ट्स के अंदर, ठीक है। तो I hope आपको अच्छी तरीके से सारे सवाल समझ में आ रहे हैं। समझ में आ रहे हैं तो लाइक जरूर करना, समझ में अगर ना आ रहे हैं तो डिसलाइक जरूर करना, लेकिन कुछ ना कुछ जरूर करना, ठीक है। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.